नमस्कार साथियों, आज हम लोग बात करेंगे हमारे देश की आयरन लेडी के बारे में। और आप सभी जानते हैं कि अभी तक हमारे देश ने एक ही महिला प्रधानमंत्री दी है, वो थी indira gandhi। और indira gandhi के बारे में जानने की दिलचस्पी मुझे लगता है कि हर लोग, हर व्यक्ति की रहती है। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ कि कई लोग कहते रहते हैं कि क्या ये मुस्लिम थी, किस परिवार से थी, इन्होंने अपना सरनेम गांधी किस तरह से रखा। और आप देखते हैं इनके पति का कौन सा धर्म था, इनके पति का अंतिम संस्कार जब किया गया तो किस धर्म की रीति से किया गया, और इनकी जब शादी हुई तो वो किस धर्म की रीति से हुई थी इनकी शादी। इस तरह की आप देखिए तमाम सवाल रहते हैं आप लोगों के मन में। और आप सभी लोग जानते हैं कि हमारे देश की अच्छी प्रधानमंत्री भी रही हैं। अगर आप लोग 1975 से 77 के समय यानी कि आपातकाल के समय को छोड़ दें तो इनके काफ़ी अच्छे अच्छे काम रहे हैं। और आप सभी जानते हैं कि इन्हीं के समय में पाकिस्तान ने भारत से टक्कर ली, इन्होंने पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए थे। समझ रहे हैं आप लोग? तो दमदार एक तरह से जो लोग कमजोर महिला कहते हैं ना indira gandhi को, अगर वो इनकी Biography पढ़ रहे हैं तो मुझे लगता है कि वो बेहतर समझ पाएंगे ये मजबूत थी या फिर कमजोर थी। आपकी स्क्रीन पर कुछ और पिक्चर आपको दिखाई दे रहे होंगे। देखिए indira gandhi ये बचपन में इस तरह की दिखती थी, आपको सामने दिखाई भी दे रही है। देखिए ये आप देखेंगे पिक्चर आपको दिखाई दे रही है, और indira gandhi और इनके पिता नेहरू गांधी आप सभी जानते हैं। और आप देखेंगे इनके पति हैं, क्या है, indira gandhi के पति हैं। और indira gandhi और आप देखें महात्मा गांधी, और आप देखेंगे indira gandhi की ये दोनों बेटे हैं और ये दोनों बहुएं हैं। और ये आप देखेंगे कि राहुल और प्रियंका हैं, ठीक है। और यहाँ भी आपको दिखाई दे रहा होगा indira gandhi, सोनिया गांधी और राहुल और ये आपकी प्रियंका गांधी, यहाँ भी आप लोग देख रहे होंगे, ठीक है। तो ये कुछ पिक्चर मुझे लगा कि बता देना चाहिए गांधी परिवार की। और कांग्रेस का तो आप देखिए कि एक तरह से कांग्रेस पर तो एक छत्र राज ही रहता है गांधी परिवार का। और आज कांग्रेस की क्या हालत है आप लोग सोच भी नहीं सकते हैं। एक बात और आपको बता दूं, आज मुझे लगता है कि आप लोग समझ में रह, भी रहेगा, आज बीजेपी जितनी मजबूत है उससे कई गुना अधिक मजबूत कांग्रेस भी हुआ करती थी। तो आप कहते हैं ना कि जिसका उत्थान होता है एक समय आने पर उसका पतन भी निश्चित होता है। तो कांग्रेस को आप देखिए 400 प्लस सीटें मिली एक समय लोकसभा में, आप समझ सकते हैं। अभी बीजेपी तो आप देखते हैं 300 प्लस पहुंची है।
तो indira gandhi के अगर हम लोग पूरे नाम की बात करें कि इनका पूरा नाम क्या था, वास्तविक नाम क्या था इनका, तो आपको बता दूं कि indira gandhi का वास्तविक नाम इंदिरा प्रियदर्शिनी गांधी था और आप सभी लोग indira gandhi के नाम से परिचित हैं और प्रसिद्धि भी इन्हें indira gandhi के नाम से ही मिली है। इनका नवम जन्म 19 नवंबर 1917 को होता है और आप सभी जानते हैं कि 1917 वही साल था जब आप देखेंगे कि प्रथम विश्व युद्ध भी चल रहा था। और दूसरी बात आप लोगों को मालूम होना चाहिए, क्या मालूम होना चाहिए कि हमारे ऊपर अंग्रेजों का शासन था। इनका जन्म होता है इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में, जिसे आप अब लोग आप लोग क्या प्रयागराज के नाम से जानते हैं। और आप सभी लोगों को मालूम भी होगा कि उत्तर प्रदेश राजनीति की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। इसकी राजधानी लखनऊ है और आप देखते हैं कि सबसे ज्यादा विधानसभा सीटें 403, लोकसभा सीटें 80, विधान परिषद सीटें 100, राज्यसभा सीटें 31 है और सबसे ज्यादा प्रधानमंत्री आप अगर देखें तो उत्तर प्रदेश ने ही दिए हुए हैं। ठीक है, तो indira gandhi भी आप देखेंगे उत्तर प्रदेश से ही चुनकर आती थी। उसके बाद आपको मालूम होना चाहिए कि ये हिंदू थी, सबसे बड़ी बात ये याद रखिए, ये हिंदू से और ब्राह्मण जाति से आती थी। क्या? ब्राह्मण जाति से आती हैं। और पंडित जवाहरलाल नेहरू इनके पिता, कमला नेहरू इनकी माता का नाम था। और इनके पति की बात करें तो फिरोज गांधी इनके पति का नाम, और राजीव गांधी और संजय गांधी इनके बेटों का नाम, और सोनिया गांधी और मेनका गांधी इनकी बहुएं थीं, और राहुल गांधी और वरुण गांधी ये पौत्र हैं, और प्रियंका गांधी पौत्री हैं। और देखिए गांधी इनके सरनेम जुड़ता है फिरोज गांधी से। देखिए ऐसा कई जगह आप देखते हैं कि कहावत है कि कहते हैं कि नेहरू परिवार फिरोज गांधी और indira gandhi के शादी के खिलाफ या लव मैरिज के खिलाफ था। तो उसके बाद आप देखिए गांधी कहते हैं गांधी जी ने सभी को सहमति दिलाई, सभी को मनाया और गांधी ने फिरोज गांधी को गोद ले लिया था। तो फिरोज का आप देखिए गांधी नाम आ जाता है, उसके बाद आप देखिए पिता का नाम जुड़ता है तो गांधी चला आता है। ठीक है, फिर आप देखेंगे शिक्षा की बात करें तो अगर हम लोग इंदिरा की बात कर शिक्षा की, indira gandhi की, तो indira gandhi ने मैट्रिक की शिक्षा परीक्षा पुणे विश्वविद्यालय से पास की और 1934-35 में अपनी स्कूली शिक्षा पूरी करने के बाद उन्होंने शांति की निकेतन में विश्व भारतीय विश्वविद्यालय में प्रवेश किया। और आप सभी जानते हैं कि शांति निकेतन को रविन्द्रनाथ टैगोर ने रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा बनवाया गया था।
और जिसके बाद वह इंग्लैंड चली गई इंदिरा गांधी, और रविन्द्रनाथ टैगोर ने इंदिरा गांधी को प्रियदर्शनी नाम दिया था। और इंग्लैंड जाने पर उन्होंने ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में की प्रवेश परीक्षा ली, लेकिन वे सफल नहीं हुई। और ब्रिस्टल के बैडमिंटन स्कूल में कुछ महीने बिताने के बाद वो इंदिरा गांधी ने 1937 में परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद ऑक्सफोर्ड के सोमरविले कॉलेज में प्रवेश किया। और जवाहरलाल नेहरू भारतीय जेल में थे इस समय और कमला नेहरू की मृत्यु के समय। और इसलिए आप देखिए कि इंदिरा गांधी बचपन से ही में स्थिर कामकाजी जीवन, पारिवारिक जीवन का अनुभव नहीं हुआ। उन्होंने प्रमुख भारतीय और यूरोपीय और ब्रिटिश के स्कूलों में पढ़ाई की, कई स्कूलों में इन्होंने पढ़ाई की, देश में भी और विदेश में भी। कार्यक्षेत्र की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि राजनेता है और राजनीतिक पार्टी इनकी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रही है। और इंदिरा गांधी ने बचपन से ही देशभक्ति भावना थी और उस समय भारत के राष्ट्रवादी आंदोलन की एक रणनीति में विदेशी ब्रिटिश उत्पादों का बहिष्कार करना भी शामिल था। और कहते हैं कि उस छोटी सी उम्र में इंदिरा ने विदेशी वस्तुओं की होली जला जलती देखी और जिसे प्रेरित होकर 5 वर्षीय इंदिरा ने अपनी प्यारी गुड़ियां जलाने का फैसला किया था, क्योंकि उनकी गुड़ियां भी इंग्लैंड में बनाई गई थी। तो आप देखते हैं ना कि बच्चे देख देख के वैसे ही काम करते हैं, तो इनके मन में भी वही काम आया। जब इंदिरा ने 12 वर्ष की थी तब उन्होंने कुछ बच्चों के साथ मिलकर बानर सेना बनाई, जिसका नेतृत्व किया था इन्होंने। इसका नाम बंदर ब्रिगेड रखा, जो कि बंदर सेना से प्रेरित था और जिसके जिसने महाकाव्य रामायण में भगवान राम की सहायता की थी। उन्होंने बच्चों के साथ मिलकर भारत की स्वतंत्रता संघर्ष में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाई। बाद में इस समूह में साठ हजार युवा क्रांतिकारियों को भी शामिल किया गया और जिन्होंने बहुत से आम लोगों को संबोधित किया और झंडे बनाए, संदेश दिए और प्रदर्शनों के बारे में जानकारी आम जनता तक पहुंचाई। ब्रिटिश शासन के होते हुए ये सब करना एक जोखिम भरा उपक्रम था, लेकिन इंदिरा स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने से खुश थी। तो स्वतंत्रता आंदोलन में भी इनका योगदान रहा है। अगर हम लोग व्यक्तिगत इनकी जानकारी बात करें तो इंदिरा गांधी जी ने 1942 में फिरोज गांधी के साथ विवाह किया और फिरोज गांधी गुजरात के पारसी परिवार से संबंध रखते थे, पारसी है एक, ठीक है। एक दूसरे को बचपन से जानते थे जब वे इलाहाबाद में रहते थे। इसके बाद वे, वे पढ़ाई के लिए ब्रिटेन के लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में गए, तब उनकी वहाँ दोबारा मुलाकात होती है और दोनों की नज़दीकियाँ बढ़ जाती हैं। लेकिन मानते हैं कि नेहरू इस रिश्ते से खुश नहीं थे और दरअसल नेहरू के नेतृत्व वाली सरकार में भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज़ उठाने वाले फिरोज एक प्रमुख व्यक्ति थे, ये क्योंकि ये पत्रकार थे और आप देखिए अपने ससुर के खिलाफ एक तरह से बगावती तेवर रखे हुए हैं, तो इसलिए नेहरू को ये पसंद नहीं थे। फिरोज देश के राजनीतिक सर्कल में एक उल्लेखनीय व्यक्ति के रूप में उभरे। उन्होंने अपने समर्थकों के साथ मिलकर केंद्र सरकार के खिलाफ आवाज़ भी उठाई और जिसके कारण वे नेहरू जी को पसंद नहीं थे।
लेकिन बाद में उन्हें इस रिश्ते को स्वीकार करना पड़ा। इंदिरा गांधी फिरोज गांधी के दो बच्चे हुए, पहले सन 1944 में राजीव गांधी और दूसरे सन 1946 में संजय गांधी हुए। 8 सितंबर 1960 को एक प्रमुख कार्डियक गिरफ्तारी के बाद फिरोज गांधी की मृत्यु हो जाती है। तो इनकी ये व्यक्तिगत जानकारी हो गई। अगर हम लोग इंदिरा गांधी की राजनीतिक यात्रा की बात करें तो 1950 में के दशक में उन्होंने भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की अनौपचारिक रूप से एक निजी सहायक के रूप में सेवा की। 1950 के दशक के अंत में उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में काम किया। किन्होंने? इंदिरा गांधी ने। 1964 में उन्हें राज्यसभा के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया और लाल बहादुर शास्त्री की कैबिनेट में सूचना एवं प्रसारण मंत्री के तौर पर कार्य करने का इन्हें मौका मिला। और आप सभी जानते हैं कि जो राज्यसभा सदस्य होता है ना, इसका चुनाव आपके विधायकों के द्वारा होता है। 1966 में जब लाल बहादुर शास्त्री की मौत हो जाती है तो उनके बाद मोरारजी देसाई की पार्टी के नेताओं के रूप में नियुक्त किया गया। वह जनवरी 1966 से 1977 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। और आप सभी जानते हैं कि 1980 में इंदिरा गांधी फिर से भारत की प्रधानमंत्री बन गई, क्योंकि 1977 के बाद जो चुनाव हुए थे उसमें आप देखिए इंदिरा गांधी बहुत बुरी तरह से चुनाव हार गई थी, अपनी सीट भी वो हार गई थी, कांग्रेस भी चुनाव हार गई थी और पहली आप देखिए गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी, ठीक है। लेकिन 1980 में दोबारा चुनाव होते हैं और इसमें इंदिरा गांधी ने अपनी इससे पहले चुनाव से पहले माफी मांगी जनता से, अपनी गलती को स्वीकारा। तो जनता देखिए बहुत भली होती है, भोली होती है एक तरह से। उन्होंने इंदिरा गांधी को फिर से प्रधानमंत्री बना दिया। अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी में उनके सुरक्षा गार्डों द्वारा उनकी हत्या कर दी जाती है। तो यहाँ तक कहानी रही उन्नीस सौ चौरासी तक इंदिरा गांधी की। और 1971 में आपने देखा होगा इंदिरा गांधी जी द्वारा मध्य अवधि चुनाव की घोषणा की गई थी। और एक तरह से आप सोचिए कि इंदिरा गांधी का ये क्या चल रहा था, टेस्ट हो रहा था इस समय। साल 1971 में इंदिरा गांधी जी ने कांग्रेस की बिगड़ती हालत को देखते हुए देश में अपनी स्थिति और अधिक मजबूत करने के लिए मध्यावधि चुनाव की घोषणा कर विपक्ष को बड़ा झटका दे दिया। अपने राजनीतिक कौशल के लिए पहचानी जाने वाली इंदिरा गांधी ने देश से गरीबी हटाओ के नए नारे के साथ इस चुनाव में उतरी और देश में चुनावी माहौल बनाकर 518 में से तीन सौ बावन सीटें हासिल कर अपनी सरकार बनाने में सफल रही। तीन सौ बावन, आप समझ रहे हैं, तो इतना भारी बहुमत मिला है ना। और आप देखिए गरीबी हटाओ, आज तक गरीबी नहीं हटी, लेकिन राजनीति होती रही। इस चुनाव के बाद देश में इंदिरा गांधी जी की स्थिति काफी मजबूत हो गई और भारत पाक उनके जो विरोधी थे उनका भी मुंह बंद हो गया। भारत पाक की युद्ध में इंदिरा गांधी की का साकुशल नेतृत्व 1971 में आप सभी जानते हैं, इस समय प्रधानमंत्री कौन थी? इंदिरा गांधी। इन्हीं के कार्यकाल के दौरान 1971 में बांग्लादेश के मुद्दे को लेकर जब भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ तो उस दौरान देश में काफी तनाव बढ़ गया और इंदिरा गांधी जी को भी काफी बड़े संकट से जूझना पड़ा।
और आप देखेंगे कि हालाँकि इस दौरान उन्होंने सूझबूझ और समझदारी से काम लेते हुए देश का सकुशल नेतृत्व किया। और आपको बता दूँ कि युद्ध के दौरान जब स्थिति और भी ज़्यादा गंभीर हो गई, तब जब अमेरिकी राष्ट्रपति ने पाक का समर्थन देना शुरू किया तो चीन पहले से ही पाकिस्तान को हथियार सप्लाई सप्लाई कर उनका समर्थन कर रहा था। यही आप लोगों ने देखा होगा कि रूस हमारा काफ़ी अच्छा मित्र रहा है, भरोसेमंद रहा है। हर समय आप देखिए जब हमें ज़रूरत पड़ी उसने मदद की हुई है। और एक समय था आप देखिए कि पाकिस्तान और चाइना की तरफ झुकाव रहता था अमेरिका का। देखिए अमेरिका हमेशा मतलबी दोस्त रहा है। आजकल आप देख रहे हैं कि हमारी तरफ अमेरिका का झुकाव रह रहा है, क्योंकि आप देखिए चाइना को आगे बढ़ने से रोकना है तो भारत की मदद के बिना ऐसा नहीं हो सकता है। तो अमेरिका अभी मदद चा, ले रहना चाह रहा है हमारी। इसके बाद इंदिरा गांधी के नेतृत्व ने भारत में सो भारत ने सोवियत संघ के साथ शांति, दोस्ती और सहयोग की संधि पर हस्ताक्षर किए। और जिसे आप लोग रूस के नाम से जानते हैं ना आजकल, उसे उस समय आप देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे के पहले सोवियत संघ कहते थे। इसमें और भी कुछ आपके देश शामिल थे, लेकिन लेकिन सोवियत संघ का विघटन हो जाता है उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है, रूस अलग हो जाता है। इसके बाद इंदिरा गांधी ने के नेतृत्व में भारत शांति, दोस्ती, सहयोग की संधि की और इस दौरान पूर्वी पाकिस्तान से भारी संख्या में शरणार्थियों ने भारत में प्रवेश करना शुरू कर दिया। और इस दौरान इंदिरा गांधी जी ने न सिर्फ लाखों शरणार्थियों को भारत में शरण दी, बल्कि पश्चिमी पाकिस्तान से लड़ने के लिए सैन्य सहायता भी प्रदान की। और इस दौरान इंदिरा गांधी ने बांग्लादेश की स्वतंत्रता के महत्व को समझते हुए बांग्लादेश के निर्माण को समर्थन देने की घोषणा की। वहीं इसके बाद 16 दिसंबर को पश्चिमी पाकिस्तान ने आत्मसमर्पण कर दिया और जिसके चलते बांग्लादेश का निर्माण हुआ। और 1971 में आप सभी जानते हैं कि बांग्लादेश बना था। और इस युद्ध में भारत की जीत से इंदिरा गांधी की छवि एक लोकप्रिय राजनेता के रूप में बन गई। उनकी स्थिति देश में इतनी अधिक मजबूत हो गई कि वे स्वतंत्र फैसले लेने, लेने की में भी सक्षम हो गई, ठीक है। और वही इस युद्ध के बाद इंदिरा गांधी ने खुद को पूरी तरह देश की सेवा और विकास में समर्पित कर दिया। उन्होंने साल उन्नीस सौ बहत्तर में बीमा और कोयला उद्योग का भी राष्ट्रीयकरण कर जनता का ध्यान अपनी तरफ खींचा। एक सक्रिय साकुशल राजनेता के रूप में समाज कल्याण, अर्थ जगत समद समेत भूमि सुधार के लिए कई सुधार के काम किए इन्होंने। अगर हम लोग इंदिरा गांधी के द्वारा जो आपातकाल लगाया गया जिसके कारण इनकी आलोचना होती है, तो इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। इंदिरा गांधी ने अपने प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान देश के विकास के लिए कई नई नई योजनाएँ लागू की और कई काम करवाए, लेकिन 1975 के दौरान देश में महँगाई, बेरोजगारी, आर्थिक संकट, भ्रष्टाचार की समस्याएँ काफी बढ़ गई थी, जिसके चलते कई विपक्षी दलों और देश की जनता ने इंदिरा गांधी सरकार के खिलाफ कई विरोध प्रदर्शन किए। और इसमें आप देखेंगे कि वही इसी दौरान इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इंदिरा गांधी जी के चुनाव से संबंधित एक केस पर फैसला सुनाते हुए उनका चुनाव रद्द करने के साथ छह साल तक उनका चुनाव लड़ने से भी बैन कर दिया था।
इनका जो लोकसभा चुनाव लड़ा था इन्होंने, इसमें आप देखिए कि इनके चुनाव को चुनौती दी गई इलाहाबाद हाईकोर्ट में, और इलाहाबाद हाईकोर्ट ने फैसला सुनाते हुए इनके चुनाव को रद्द कर दिया और इन पर छह साल के लिए चुनाव न लड़ने की पर बैन लगा दिया। जिसके बाद आप देखेंगे देश के राजनीतिक हालात और भी अधिक खराब हो गए, लोगों के अंदर उनके खिलाफ और अधिक प्रतिशोध भर गया। और उसके बाद आप देखेंगे 26 जून 1975 के दिन इंदिरा गांधी जी ने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देने की बजाय देश में आपातकाल की घोषणा कर दी और राष्ट्रीय आपातकाल लगा दिया, जिसके तहत उन्होंने मोरारजी देसाई, जयप्रकाश नारायण समेत तमाम विपक्षी नेता और उनके राजनीतिक दुश्मनों को गिरफ्तार कर जेल में डाल दिया। और आज के समय में जो लालू प्रसाद हो या फिर आप देखिए नीतीश कुमार हों, सुशील मोदी हों, रामविलास पासवान थे, जो ये सभी इसी आंदोलन से निकले हुए हैं, जेपी आंदोलन से। यही नहीं, आपातकाल के दौरान आम नागरिकों के संवैधानिक अधिकार भी छीन लिए गए और मीडिया पर प्रतिबंध लगा दिया गया, रेडियो, अखबार और टीवी पर सेंसर लगा दिए गए। और कहते हैं कि इस समय पूरा कारभार किनके, संजय गांधी के हाथ में था, ठीक है। और फिर इसके बाद साल 1977 की शुरुआत में इंदिरा गांधी जी ने आपातकाल को हटाते हुए चुनाव की घोषणा की और इस दौरान राजनीतिक कैदियों की रिहाई कर दी गई और फिर से मीडिया से बैन हटा दिया गया और जनता को मौलिक अधिकार वापस देने के साथ राजनीतिक सभाओं, चुनाव प्रचार की आज़ादी दी गई। हालांकि इस चुनाव के दौरान आपातकाल और नसबंदी अभियान के चलते आम जनता उनके खिलाफ काफी क्रोध बढ़ गया। और आप देखेंगे कि वही उस चुनाव में जनता ने आपातकाल और नसबंदी अभियान के बदले इंदिरा गांधी जी को समर्थन नहीं किया और जिसके परिणाम स्वरूप मोरारजी देसाई और जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में जनता पार्टी एक सशक्त मजबूत होकर सामने आई। और चुनाव में आप देखेंगे 542 में से 330 सीटें हासिल की, जबकि इंदिरा गांधी के खेमे को सिर्फ एक सौ तिरपन सीटें मिली थी। और जनता पार्टी की अंतरकलह और इंदिरा गांधी जी की सत्ता में फिर से वापसी। आप देखते हैं कि जब गठबंधन की सरकार होती है तो ज़्यादा समय तक चल ना पाने की संभावना ज़्यादा रहती है, तो ऐसा ही हुआ। साल उन्नीस सौ उन्यासी में जनता पार्टी के अंदर अंतर आंतरिक कलह की वजह से यह सरकार गिर गई, जिसका फायदा इंदिरा गांधी को हुआ। और जनता पार्टी के राजनेताओं ने इंदिरा गांधी जी को संसद से बाहर निकालने के मकसद से इंदिरा गांधी जी पर कई गंभीर आरोप लगाए। भ्रष्टाचार के आरोप में इंदिरा गांधी जी को जेल भी भेजा गया। आप समझ रहे हैं, दो साल में बहुत कुछ झेलना पड़ा इंदिरा गांधी को। वही जनता पार्टी की यह रणनीति इंदिरा गांधी जी के प्रति ऐसा रवैया जनता को रास नहीं आया। फिर भारी संख्या में आम जनता इंदिरा गांधी जी के समर्थन में आई और फिर साल 1980 में जो लोकसभा चुनाव हुए, इस दौरान पाँच सौ बावन सीटों में से तीन सौ तिरपन सीटें हासिल की और इंदिरा गांधी बड़े बहुमत के साथ सत्ता में वापसी हुई और एक बार फिर उन्होंने देश के प्रधानमंत्री के रूप में देश का नेतृत्व किया। पाँच सौ बावन होंगी, ठीक है, यहाँ पाँच सौ बानवे नहीं होना चाहिए, ठीक है।
तो अच्छा बहुमत मिला इन्हें। इंदिरा गांधी के नाम पर कई धरोहर भी है, क्योंकि आप देखते हैं अगर आप अच्छा काम करते हैं तो आपके नाम पर सड़कें बनवा दी जाती है। नई दिल्ली में उनके नाम पर इंदिरा गांधी मेमोरियल म्यूजियम बना हुआ है। इसके अलावा इंदिरा गांधी जी के नाम पर Indira Gandhi national tribal university Amarkantak, Indira Gandhi technical university for women, Indira Gandhi institute of technology, Indira Gandhi national open university IGNOU, Indira Gandhi institute of dental science समेत कई शिक्षण संस्थान भी हैं इनके नाम पर। यही नहीं, देश के कई शहरों में बहुत सी सड़कें और चौराहों के नाम भी इंदिरा गांधी के नाम पर हैं। इसके अलावा देश की राजधानी दिल्ली के इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम भी इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और देश के सबसे मुख्य समुद्री ब्रिज पंबन ब्रिज का नाम भी इंदिरा गांधी रोड ब्रिज है। पुरस्कार सम्मान भी इन्हें मिले हुए हैं। देश की पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को साल उन्नीस सौ इकहत्तर में देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था। साल उन्नीस सौ बहत्तर में उन्हें बांग्लादेश को आज़ाद करवाने के लिए मैक्सिकन अवार्ड से भी नवाजा गया था। साल उन्नीस सौ छिहत्तर में उन्हें नागरिक नागरी प्रचारिणी सभा के द्वारा हिंदी में साहित्य वाचस्पति सम्मान से भी नवाजा गया था। इसके अलावा उन्हें Mother's award, Holland memorial prize से भी सम्मानित किया गया। इनसे कुछ विवाद भी जुड़े रहे और आप सभी जानते हैं कि जब भी इस तरह का कोई व्यक्ति होता है तो उसे पसंद करने वाले भी होते हैं, नापसंद करने वाले भी होते हैं, आलोचक भी होते हैं, उसके प्रशंसक भी होते हैं और उससे विवाद भी जुड़ जाते हैं। तो उन, जून 1975 में इलाहाबाद उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति जगमोहन लाल सिन्हा ने उन्हें चुनाव प्रचार के दौरान चुनावी भ्रष्टाचार में दोषी पाया और अदालत ने उन्हें लोकसभा सीट से बहिष्कृत कर दिया और उनके चुनावों को निरस्त कर दिया और साथ ही अगले छह वर्षों तक उनके चुनाव न लड़ने का पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया था। इस दौरान उन्हें कई आरोपों से में संलिप्त पाया गया था, जैसे राज्य बिजली विभाग से चोरी से बिजली का उपयोग करना, चुनाव अभियान के लिए सरकार की मशीनरी का दुरुपयोग करना, मतदाताओं को रिश्वत देना। हालांकि उच्च उन्होंने उच्च न्यायालय के फैसले को सर्वोच्च न्यायालय में चुनौती दी, लेकिन न्यायाधीश बी आर कृष्णा अय्यर ने इस फैसले को बरकरार रखा और उन्होंने आदेश दिया कि उन, उनको संसद के रूप में मिली मिले सभी विशेषाधिकार को बंद कर दिया जाए और उन्हें मतदान से बहिष्कृत कर दिया जाए। और 1975 से लेकर 77 तक इंदिरा गांधी द्वारा घोषित 21 महीनों का आपातकाल काफी विवादों में रहा और इस दौरान संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन का उपयोग करते हुए इंदिरा गांधी ने राष्ट्रीय आपातकाल लगाया था। इंदिरा गांधी ने स्वयं को असाधारण शक्तियां प्रदान कर दी थी। इन शक्तियों का प्रयोग करते हुए उन्होंने बड़े-बड़े स्तर पर मानवाधिकारों का हनन किया और आपातकाल के नाम पर इंदिरा गांधी ने तकरीबन समूचे विपक्ष दल के नेताओं को भारत के विभिन्न कारागार यानी कि जेलों में ठूंस दिया था। और इस दौरान उनके ऊपर ये भी आरोप लगा थी कि उन्होंने अपने बेटे संजय गांधी की सलाह पर जनसंख्या नियंत्रण के नाम पर एक बड़े स्तर पर लोगों की जबरदस्ती नसबंदी नपुंसक बनाया था।
और वर्ष उन्नीस सौ चौरासी का ये ऑपरेशन इनकी मौत का कारण भी बना। ऑपरेशन ब्लू स्टार को शुरू किया इन्होंने और भिंडरावाला अपने साथियों के साथ हरमिंदर, हरमंदिर साहिब परिसर स्वर्ण मंदिर अमृतसर के भीतर छुपा हुआ था। सूत्रों के अनुसार इस कार्यवाही के दौरान कई जानें हताहत हुई और गुरुद्वारा परिषद को कुछ क्षति हुई, जिसके चलते indira gandhi के खिलाफ रोष उत्पन्न हुआ। और आप देखिए कुछ लोगों ने इनके गार्ड ने ही इनकी हत्या कर दी थी। ठीक है, ऑपरेशन ब्लू स्टार और indira gandhi की हत्या 1981 में एक सिख आतंकवादी समूह खालिस्तान की मांग को लेकर अमृतसर के प्रसिद्ध स्वर्ण मंदिर और हरमिंदर साहब परिसर के अंदर प्रवेश कर गए और मंदिर परिसर में हजारों लोग होने के बावजूद भी indira gandhi जी ने सेना के जवानों को इन आतंकवादियों से निपटने के लिए सिखों के प्रमुख धार्मिक स्थल ऑपरेशन ब्लू स्टार करने की इजाजत दे दी। और आप देखिए कि वहां घुसने की किसी को इजाजत भी नहीं होती है। वहीं ऑपरेशन ब्लू स्टार के दौरान हजारों बेकसूर और मासूमों की जान चली गई और सिख समुदाय धार, की धार्मिक आस्था को काफी ठोस पहुंचा ठेस पहुंचा। और इस ऑपरेशन के बाद indira gandhi जी के खिलाफ विद्रोह की भावना भड़क उठी और देश में सांप्रदायिक तनाव की स्थिति बन गई। यही नहीं, सिख समुदाय के कई लोगों ने इस दौरान सरकारी पदों से इस्तीफा भी दे दिया और सरकारी पुरस्कार उपाधियां वापस कर दी। और इस तरह एक बार फिर से indira gandhi जी की राजनीतिक छवि काफी खराब हुई और इसकी कीमत उन्हें अपनी जान देकर चुकानी पड़ी। दरअसल गोल्डन टेम्पल में हुए भयावह नरसंहार का बदला लेने के लिए indira gandhi जी के दो सिख बॉडीगार्ड बॉडीगार्ड सतवंत सिंह और वित्त सिंह ने 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को indira gandhi की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। और कहते हैं कि देखिए indira gandhi को इनके सलाहकारों ने कहा था कि इन्हें अब सिख बॉडीगार्ड नहीं रखना चाहिए, लेकिन indira gandhi ने सोचा कि अब अगर इन्हें हटा दिया तो और हमारी छवि भी और बुरी हो जाएगी समाज में कि इन्हें इस तरह का एक समुदाय को हटा रहे हैं, अपने आप से दूर कर रहे हैं, तो इन्होंने रखने रखे रहे अपने पास, उन्हीं ने इनकी हत्या कर दी। अब देखिए सबसे बड़ा सवाल आता है, इन, क्या indira gandhi मुसलमान थी? तो indira gandhi का अंतिम संस्कार हिंदू री, हिंदू रीति रिवाज से हुआ था। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री श्रीमती indira gandhi का अंतिम संस्कार हिंदू रीति रिवाज से किया गया। उनकी चिता को मुखाग्नि राजीव गांधी ने दी थी। इसकी पुष्टि आप उस समय की बड़ी बड़ी वेबसाइट और अखबारों से कर सकते हैं। उनके अंतिम संस्कार के कई वीडियो भी YouTube पर मौजूद है। इससे पता चलता है कि indira gandhi हिंदू थी और हिंदू रीति रिवाजों से ही फिरोज गांधी का अंतिम संस्कार और indira gandhi का विवाह भी हुआ था। कहते हैं कि इलाहाबाद में 1942 में indira gandhi और फिरोज गांधी ने विवाह हिंदू रीति रिवाजों से किया था और अंत में जब फिरोज गांधी की मृत्यु हुई तो उनका अंतिम संस्कार हिंदू और मुस्लिम और सभी धर्मों का मतोच्चारण किया, उनका अंतिम संस्कार किया गया और जिसमें उनके सबको मुखाग्नि राजीव गांधी ने दी और उनके शरीर की कुछ अस्थियां दफन कर दी गई और कुछ विसर्जित कर दी गई और दफन की गई अस्थियों की जगह फिरोज गांधी की कब्र भी बना दी गई है।
तो यही कहानी रही है इंदिरा गांधी की, उनके परिवार की, ठीक है। चलिए, ये प्रधानमंत्रियों की सीरीज चल रही है, तो मुझे लगता है कि अगर आप लोगों को किसी और के बारे में जानना हो तो आप लोग बताइएगा, उसके बारे में भी हम लोग विस्तार से बात कर लेंगे। आप लोग एंजॉय करते रहिए। हम लोग अगले प्रधानमंत्री के मोरारजी देसाई को भी बात करेंगे, उन पर भी बात करेंगे, उनके बारे में भी जानेंगे, ठीक है।